तो जो लड़का है है तो वो लड़का, बट उसके मन में फीलिंग क्या है, लड़की वाली। उसी तरह अगर हम लेस्बियनिज्म की बात करें, लड़की है और उसको लड़की होने में ही बहुत खुशी है, उसको पिंक कलर, डॉल्स, बारबीज ये सब पसंद है, बट जब सेक्स की बात आती है तब भी उसको लड़कियां ही पसंद है, इसे लेस्बियनिज्म कहते हैं। नमस्कार दोस्तों, कल मेरे क्लिनिक में एक लड़का आया जिसकी उम्र 18 साल एक दिन थी। वो अपने माँ बाप के साथ आया था और माँ बाप ने अच्छे से सपोर्टिव और एक्सेप्ट कर लिया था कि उसको Gender Dysphoria है। तो मैंने उसकी हिस्ट्री ली। जैसा कि होता है, उसने मुझे बताया कि बचपन में जब मैं छोटा था, पाँच सात साल का, तब से मुझे रियलाइज़ होने लगा कि मैं लड़का नहीं लड़कियों जैसा हूँ। उसकी मम्मी ने भी मुझे बताया कि इसकी हरकतों से तो मुझे शुरू से ही डाउट होता था, मुझे लगता था ये कभी लड़कों जैसी चीज़ें करेगा अभी या नहीं। बट एक चीज़ जिसने मुझे हैरान किया वो ये था कि जब वो तेरह पंद्रह साल की उम्र का हुआ और जब सेक्सुअल डेवलपमेंट होती है तो उसको खुद को भी डाउट था कि वो होमोसेक्सुअल है या कुछ और है। तो मुझे ये हैरानी हुई कि जब बच्चे को ही क्लियर नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आम जनता को भी ये काफ़ी दिक्कत आती होगी समझने में कि Homosexuality और Gender Dysphoria में क्या फ़र्क होता है। इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि Homosexuality और Gender Dysphoria में, या जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर भी जिसको कहते हैं पुरानी क्लासिफिकेशन में, क्या फ़र्क है। उसके लिए दोस्तों हमें दो शब्दों को समझना पड़ेगा, एक है सेक्सुअल आइडेंटिटी और एक है जेंडर आइडेंटिटी। सेक्सुअल आइडेंटिटी क्या होती है कि जब बच्चा पैदा होता है तभी उसके गुप्तांगों को देख के हमें पता लग जाता है कि लड़की पैदा हुई है या घर में लड़का। लेकिन अगर आप यहाँ देखें कि कौन लड़का है या कौन लड़की, तो आप बता नहीं सकते, क्योंकि बच्चा भी बहुत छोटा है, गोदी में लेने वाला है, तो ये लड़का भी हो सकता है और लड़की भी, और दोनों के जो कपड़े हैं वो भी एक ही जैसे हैं, एक्सप्रेशन भी एक ही जैसे हैं। बट जैसे बच्चा तीन से पाँच साल का होता है तो उसके पहनावे में भी फ़र्क आने लगता है और उसकी सोच में भी फ़र्क आने लगता है। लड़कियों ने लड़कियों जैसे कपड़े पहने होते हैं, लड़कों ने लड़कों जैसे कपड़े पहने होते हैं। इसका हैट देखिए कितना सुंदर है, पिंक कलर का है, और इसका हैट जो है वो ब्लू कलर का है। तो इसका मतलब कलर, कपड़े पहनने का तरीका, उसने बैग पकड़ा हुआ है लेकिन लड़के ने ब्रीफ केस पकड़ा हुआ है। तो इससे ही हम बता सकते हैं कि दोनों में डिफरेंस है, एक लड़की है और एक लड़का है, उनके पहनावे से हम ऐसा बता सकते हैं। तो लगभग जब बच्चे तीन साल की उम्र के होते हैं उनको ये समझ आने लग जाती है कि वो लड़का है या लड़की, जिसको बोलते हैं जेंडर आइडेंटिटी। तो सेक्सुअल आइडेंटिटी तो तभी डिफाइन हो जाती है जब बच्चा पैदा होता है, लेकिन जेंडर आइडेंटिटी आते आते लगभग पाँच साल हो जाते हैं। फिर उसके बाद बच्चे जो हैं वो बड़े हो जाते हैं कि अब ये तो मर्द हो गया, लेकिन अब इसके मन में जो फीलिंग्स हैं वो हैं फीमेल वाली, तो ये होगा Gender Dysphoria. Gender Dysphoria मतलब स्त्रीलिंग या पुल्लिंग। तो जो लड़का है, है तो वो लड़का, बट उसके मन में फीलिंग क्या है, लड़की वाली। या फिर कोई लड़की है बट उसके मन में फीलिंग्स क्या है, लड़के वाली। तो इसमें ट्रांस मेल या ट्रांस फीमेल हम बोलेंगे, बट सरकार के हिसाब से इनका पूरा पूरा हक है कि ये हार्मोनल थेरेपी लें। आ, पहले एक साइकेट्रिस्ट से सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, उसके बाद एक एंडोक्राइनोलॉजिस्ट से हार्मोनल थेरेपी लेनी पड़ती है, और उसके बाद एक साल के बाद जो है वो अपना ऑपरेशन करा सकते हैं मेल टू फीमेल या फीमेल टू मेल। अब हम बात करते हैं Homosexuality की। अब दो मिनट के लिए हम इमेजिन कर लेते हैं कि दोनों लड़के बड़े हैं, दोनों लड़के ही हैं। अब एक और शब्द हमें समझना पड़ेगा यहाँ पे, वो है सेक्सुअल ओरिएंटेशन। सेक्सुअल ओरिएंटेशन का मतलब है कि जैसे कि ये लड़का है तो इसका लड़का होना इस पर खुश है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। मान लेते हैं हम टाइम के लिए ये डॉल जो है वो लड़का ही है, क्योंकि मेरे पास और डॉल्स हैं नहीं, तो आपको यही मानना पड़ेगा। तो ये एक लड़का है और ये लड़का होने में बहुत ही खुश है, और ये लड़कों की तरह ही बाइक चलाता है, लड़कों की तरह ही गालियाँ देता है, लड़कियों की तरह लड़कों की तरह ही ड्रेसअप करता है, लड़कों की तरह ही रात को लेट आना पसंद करता है, और लड़कों की तरह ही सिगरेट फूकता है। लेकिन जब इसकी सेक्स की इच्छा होती है तो इसकी इच्छा होती है दूसरे लड़के के साथ, तो इसको बोलेंगे Homosexuality, मतलब सेम सेक्स के साथ ही सेक्स करने का मन करता है। वैसे दिमागी तौर पे वो लड़का ही है। तो फ़र्क क्या हुआ Gender Dysphoria में? तो जो लड़का मेरे पास आया था बट उसके मन में फीलिंग थी कि वो लड़की है, और वो हार्मोन्स लेके और ट्रीटमेंट करा के, वजाइनोप्लास्टी करा के लड़की ही बनना चाहता है। और अगर वो किसी के साथ अफेयर चलाना चाहता है तो वो एक लड़के के साथ, बट फीलिंग कौन सी है, लड़की वाली, जैसे एक नॉर्मल इंसान की होती है। लेकिन जो Homosexuality है, अगर कोई लड़का है तो वो लड़के होने पे उसको पूरा पूरा प्राउड है, लेकिन जब सेक्स की बात आती है तो उसको एक और लड़का चाहिए जो दिखाने के लिए मेरे पास है नहीं, मतलब बेसिकली ऐसा एक और बंदा चाहिए उसको। उसी तरह जिसको कि हम गेज बोलते हैं। उसी तरह अगर हम लेस्बियनिज्म की बात करें, लड़की है और उसको लड़की होने में ही बहुत खुशी है, उसको पिंक कलर, डॉल्स, बारबीज ये सब पसंद है, बट जब सेक्स की बात आती है तब भी उसको लड़कियां ही पसंद है, जिसे लेस्बियनिज्म कहते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम ये डाउट क्लियर करना चाहते थे कि Homosexuality और Gender Dysphoria में जो है वो काफ़ी फ़र्क है। तो लास्ट में अगर मैंने समराइज़ करना हो, लड़का या लड़की वो खुश हैं जैसे भी वो हैं, बट जब उन्हें सेक्सुअल पार्टनर चूज़ करना होता है तो वो सेम सेक्स का चूज़ करते हैं, that is Homosexuality. और लड़का या लड़की वो खुश नहीं है, जैसे सिंपली क्या है कि कोई लड़का है लेकिन उसके अंदर एक छुपी हुई लड़की है और वो ऑपरेशन करा के हार्मोनल थेरेपी लेके लड़की बनना चाहता है लड़के से। और उसी तरह जो लड़की है वो लड़की होने से खुश नहीं है, उसके अंदर तो छुपा हुआ एक आदमी है और वो ऑपरेशन करा के और हार्मोनल थेरेपी से एक मेल बनना चाहती है और शादी एक लड़की से करना चाहती है।
और एज ए बॉय रहना चाहती है। रेयरली Homosexuality उनमें भी हो सकती है, but that is very very rare. तो दोस्तों बैक टू उस लड़के की स्टोरी पे चलते हैं जो 18 साल एक दिन का होते ही मेरे पास क्लिनिक पे आया। मुझे लगा जब इसको भी कंफ्यूजन है तो आम जनता को कितनी कंफ्यूजन होती होगी। इस वीडियो के माध्यम से उसको हम दूर करना चाहते थे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।